हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं दिनांग 16.9.2021 को धौलपुर से अपहरन हुए 11 साल के नाबालिक बालक को धौलपुर गाउ में एक कुएं के पास से अपहरन करता से छुड़ा कर संडरक्षन में लिया जाकर अपहरन करता को गिरफतार किया गया दिनांग 16.9.2021 को वक्त रात के 11 बचकर 15 मिनिट पर श्री कपूरा राम नीपूथाना अधिकारी पुलिस थाना रेवदर को जरिये टेलिफोन धौलपुर से नाबालिक बालक के अपहरन की इतला मिलने पर नाबालिक बालक की तलाश हेतू त्वरीत कारवाई करते हुए अ अलग अलग टीमों का गठन कर सर्च अभियान शुरू किया गया जिला पुलिस अदिक्षक सिरोही द्वारा टीमों को ब्रीफ कर स्वयम पूरेस एवं कॉम्मिंग ओपरेशन के दौरान साथ रहे अपहरन करता जीतू उर्फ जितेंद्र कुमार को तक्नीकी आधार पर जि प्राप्त करते हुए वो चिन्हों के आधार पर रातरी की समय बैटरी के उजाले से सर्च पर कॉमिंग ओपरेशन जारी रखा गया अपहरन करता को पुलिस सर्च ऑपरेशन की भनक लगने से अपहरता बालक को एक स्तान से दूसरे स्तान लेकर घुमता रहा पुलिस टीमो अरिजनों की उपस्ति में बालक को बालक कल्यान अधिकारी श्री मगना राम सहुनी को सुबूद्र किया गया प्रार्ती श्री रमेश कुमार कॉली निवासी धौलपुर ने एक लिकित रिपोर्ट इस आश्रे की पेश की कि मेरे छोटे भाई जैनती लाल का 11 वर्षिय नहीं लेकर चला गया है अब जितेंद्र कुमार उसके मुबाइल से बालक की माता को फोन करके धंकिया दे रहा है जिस पर अपरन करता के विरुत प्रकरन दज कर अनुसंदान शुरू किया वह अपरन करता जितेंद्र कुमार को बाद पूचताज प्रकरन में गिरफतार कर प्रक्रण में अनुसंदान जारी है गिरफतार अभियुक्त जितेंद्र कुमार पुत्र बाबुलाजी जाती कोली निपासी डिगोलिया धौलपुर तैसील रेवदर जिला सिरोई जागरुक टिवी की नगानी से महिंदर सिंग परमार के रिपोर्ट